कांग्रेस जैसे कई बार ये कहती हुई दिखाई भी दी कि हमें तो इस बात की खुशी है कि सिंधिया जी के आने के बाद किस तरह से पार्टी में टूट फूट हुई।
जी।
तो क्या ऐसा इकोसिस्टम डेवलप करने में ये सफल हो रहे हैं जाने वाले कि भाई सिंधिया जी आए हैं इसलिए नाराज भाजपा भी है, महाराज भाजपा भी है, शिवराज भाजपा भी है, और कहीं ना कहीं चुनाव प्रबंधन समिति या प्रचार समिति या कहीं भी हम आ, देखते नहीं सिंधिया जी को, कह रहे हैं वो भी कोप भवन में चले गए, ये कितना सही है सर?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी की एक बड़ी सफलता यह है कि जब ज्योतिरादित्य सिंधिया के रूप में एक कद्दावर शख्सियत इस पार्टी का हिस्सा बनी तो पार्टी ने इस शख्स के अनुसार अपने आप को नहीं ढाला, बल्कि इस शख्स को विवश किया है कि वह पार्टी के अनुसार ढले। अब ज्योतिरादित्य सिंधिया भारतीय जनता पार्टी का एक कार्यकर्ता के तौर पर निर्वाह करने की कोशिश करते हैं, भारतीय जनता पार्टी के नेता होने की कोशिश नहीं करते। ज्योतिरादित्य सिंधिया अब ये नहीं कहते कि मेरे आदमियों को टिकट दिया जाए। ज्योतिरादित्य सिंधिया की भाषा बदली हुई है। ज्योतिरादित्य सिंधिया अब ये कहते हुए दिखाई देते हैं कि पार्टी जिसको भी टिकट देगी वो हमारी तरफ से प्रत्याशी होगा, हम उसके लिए काम करेंगे। जबकि कांग्रेस में रहते हुए ज्योतिरादित्य सिंधिया की भाषा मेरे आदमी, मेरे लोग, मेरा क्षेत्र। पर भारतीय जनता पार्टी की यह सफलता है कि उसने ज्योतिरादित्य सिंधिया जैसी कद्दावर शख्सियत को महज तीन साल के अंदर इस सांचे में ढाल दिया, जिसके तहत ज्योतिरादित्य सिंधिया अपने उन कट्टर समर्थकों को जो उनके साथ कांग्रेस छोड़कर भाजपा का हिस्सा बने, साफ तौर पर कह चुके हैं कि भाई मेरे से कोई उम्मीद मत करना, मैं अपनी तरफ से नाम प्रस्तावित कर सकता हूं, पर जिसे भी पार्टी टिकट देगी मैं उसके साथ रहूंगा। यह स्थिति कांग्रेस में रहते हुए ज्योतिरादित्य सिंधिया की नहीं थी।
जी।
कमलनाथ, दिग्विजय सिंह की पसंद को वो सिरे से खारिज कर देते थे। लेकिन भारतीय जनता पार्टी की जो चुनाव के अंतर्गत प्रक्रिया है, उस प्रक्रिया को चुनौती देने की कोशिश करना तो दूर की बात है, ज्योतिरादित्य सिंधिया उसके संदर्भ में विचार करते हुए भी दिखाई नहीं देते हैं। तो उसका नतीजा क्या हुआ? उसका नतीजा ये हुआ कि उनके साथ में जो तमाम नेता भारतीय जनता पार्टी का हिस्सा बने थे, उन्हें समझ में आ गया कि भाई चुनावी राजनीति के अंदर सिंधिया के साथ अब भाजपा में अपनी गुजर नहीं हो पाएगी। वो जिन उम्मीदों के साथ भाजपा में आए थे कि कांग्रेस में टिकट नहीं मिलती, भाजपा में महाराज टिकट दिला देंगे, तो महाराज ने बता दिया कि भाई मेरे तो खुद के चुनाव लड़ने का था पता नहीं है, पार्टी मुझे लड़ाएगी कि नहीं लड़ाएगी, लड़ाएगी तो कहां से लड़ाएगी इसका तय नहीं। तो इन नेताओं को यह लग रहा है कि महाराज के साथ बने रहकर या भाजपा में बने रहकर अपना चुनावी जीवन समाप्त हो जाएगा। तो चाहे वो समंदर पटेल हों, चाहे वह राकेश गुप्ता हों या अन्य तमाम जो नेता हैं, वो अगर अब भाजपा छोड़कर वापस कांग्रेस की ओर रुख कर रहे हैं तो उसकी वजह ये है कि कहीं ना कहीं ज्योतिरादित्य सिंधिया को लेकर उनमें निराशा है कि ज्योतिरादित्य सिंधिया का भाजपा में वो दमखम या जलवा जलाल नहीं है जिसके तहत उनका बोला हुआ टिकट मिलने की गारंटी हो, क्योंकि ज्योतिरादित्य सिंधिया खुद ही इससे इंकार कर दे रहे हैं। तो ज्योतिरादित्य सिंधिया इस इंकार से पार्टी में खुद को तो मजबूत कर रहे हैं, पर उनके समर्थक अपने आप को कहीं ना कहीं कमजोर महसूस कर रहे हैं।